नमस्कार बता दें कि यह जो न्यूज है यह जो ख़बर है वो जेपी एसे ने जहारकंड पॉब्लिक सर्विस कमिशन का तैयारी कर रहे हैं अभीरतियों के लिए है कि अभीरतियों और उनके ऐलिये जो निए जो राज सरकार्ज होगी यहार के अभीक्स करते हैं तो हजार रूपय यहां पर देखे सारे लिखा वह मैं आपको एक एक करके हैं बताता हूं ठीक है का तो है तो यहां पर देखें लिखा हूँ एक की राजजे सरकार जहरकंड लोग सेवायोग दुबारा आयोजित होने वाले ठीक है कि होने वाली सिविल सेवा मुख्य परिक्षा के तियारी के लिए अभ्यरतियों को पच्चास हजार रुपिय की आर्थिक साहिता देगी इसे लेकर मुख्य मंत्री परतिभा पृत्साहन योजना शुरू की जाएगी तो योजना का क्या नाम है यह याद रखें तो इ भानमिक प्रिक्षा उत्तिर्ण के जार्खणak के निवासी को ही इसमें लाब मिलेगा यह बहुता तो भी किताबे विजा है कि अभी तक राज्य सरकार कल्यान विभाग के मजधम से अनुसूचित जाती एवं जन जाती अभिरतियों को संग लोक सेवा आयोग द्वारा आयोजित होने वाले सिविल सेवा मुख्य परिक्षा के तैयरी के लिए एक लाग रुपय के सहायता रासी उपलब्द कराती रही है अब ज जेपिय सेमुई के परिक्षा के तैयारी के लिए भी राज्य सरकार राशी परदान करेगी ठीक है इसका लाब सभी सरेणी के अभिरतियों के मिलेगा आप सिर्फ अनुसूचित जाती और अनुसूचित जन जाती के लिए नहीं बलकि अन्य वर्गों को भी इससे लाभ मिल देगा इधर राज्य सरकार के महिलाओं के कोसल परसेक्षन के लिए राशी में नैशनल स्कील ट्रेनिंग इंस्ट्यूट फॉर विमेन के स्थापना की जाएगी ठीक है यह भी बात है और साथे साथे यहां पर लिखा हुआ है कि इसे लेकर हेहल स्थित आई टी आई सामयन परिसार में एक एकड़ जमिन उपलवद कराई गई है तो यह बहुत ही खुसी वाली बात है बहुत ही प्रशनता वाली बात है कि जारकंड सरकार अब जारकंड लोक सेवा आयोग के दौर आजित होने वाली सीविल सेवा परिक्षा के मुख्य परिक्षा की तैयारी के कवायद आरंब होगी मुख्य मंत्री परतिभा पृत्साहुन योजना ठीक है यानि आप इसमें किताब खरीच सकेंगे इस योजना के अंतरगर जो आपको पचास जार रुपए की रासी मिलेगी उससे ठीक है राची में महिलाओं के लिए खुलेगा नेशनल स्कील ट्रेनिंग इंस्ट्यूट और इसके अलावा यहाल इस्तित आई टी आई परिक्षार में संस्तान के लिए मिली एक एकड़ जामिन तो यह खुशी वाली बात है उन सभी के लिए जो आगे आने वाले समय में जेपिय परिक्षार में रासी परतान की जाएगि यह दोस्तों बता दूं इसी परकार थो में इसी जैनकार के बैल आइकन को ब्रेस कर लें ताकि किसी भी परकार का ख़बर न अ चूटे यहां पर विडियो आफ्त करता हूं आसा बहुत बहुत धन्यवाद